Hello everyone and welcome to study with Sunil देखे दोस्तों इस वीडियो में अपने राज्तान का जो खिसान आंदोलन है राज्तान का जो एकिकरन है उससे related कुछ most important question answer के बारे में बात करेंगे और बात में राजस्तान के परतीक चिन के बारे में details से अपन अध्यन करेंगे So, काफी कुछ आपको यहां पर जानने को भी लेगा So, without a doubt, a lot to know, a lot to discuss as always But before you begin, Telegram channel आपके लिए अवेलेबल है उसका आप जोइन कर सकते हैं for the PDF and notification of every single video I make Now, session शुरू करते हैं देखे सबसे पहले बात करते हैं, राजस्तान दिवस कब मनाया जाता है और 15th मई 1949 को मतश्य संका जो विले है, वो संयूक्त वरहत राजस्तान में किया गया था राजपुताने के बोगोलिक क्षेतर को राजस्तान नाम कब दिया गया था तो जब राजस्तान का एक इकरण पुरावा था, एक नवंबर 1956 को तो इस राजपुताने का जो बोगोलिक क्षेतर है, इसको राजस्तान नाम दिया गया था विदिवत रूप से स्विकार किया गया था वरहत राजस्तान के परदार मंत्री कों थे? तो वरहत राजस्तान के जो परदार मंत्री थे, वो हीरालाल सास्त्री थे कितनी रियासतें और ठिकाणों के एकिकरण से राजस्तान का निर्मान हुआ था देखे राजस्तान का जो एकिकरण हुआ था उसमें गुनीश रियासतें तीन ठिकाणे यहाँ पर सामिल हुए थे सन 1527 में महारना सांगा और बाबर के मद्दे जो खानवा का युद वा था वो राजस्तान के कोन से जिले में हुआ था तो भरतपूर जिले की एक तैसिल है जिसका नाम है रूपवास तैसिल वहां पर ये खानवा इस्तित है और ये खानवा का युद्ध मारना सांगा और बावर के मद्धे 1527 इसवी में हुआ था महारना परताप को किस ने अपनी संपती परदान की थी तो महारना परताप को अपनी संपती परदान करने कारी किस ने किया था भामा शाह ने किया था दिवेर का जो युद्वा था अक्टूबर 1582 में उसके बाद में महारनापरताप की जो राजदानी थी वो कहां पर थी तो उसके बाद महारनापरताप की राजदानी कहां पर थी चामंड को महारनापरताप ने अपनी राजदानी बनाया था मेवाड के इत्यास में किस सेविका ने राजकुमार को बचाने के लिए अपने बच्चे की कुर्बानी दी थी तो किसके द्वारा ये कुर्बानी दी थी पन्ना धाय ने ये कुर्बानी दी थी उसके बाद में नेक्ट कुशन देर रखा है अजेराथ चोहान संस्तापक थे तो अजेराथ चोहान किसके संस्तापक थे अजमेर के संस्तापक थे महारना परताप का राज्य विशेक कहां पर वा था तो महारना परताप का राज्य विशेक कहां पर वा था गोगुंदा में हुआ था आदी वराह की उपादी किस राजपूत सासक ने धारन की थी ये क्योशन काफी ज़्यदा इंपोर्टेंट है आदी वराह की उपादी किस ने धारन की थी मिहीर बोज पर्थम ने धारन की थी अब मिहीर भोज पर्थम इस नाम को लेकर काफी ज़्यदा आपको confusion रहता है तो देखे गुर्जर परतिहार वन्स का ये एक सासकता मिहीर भोज पर्थम युद्ध भूमी में जाते समय अपने पती के द्वारा निसानी मांगनी के उपर कौन शी वो रानी थी जिसने अपना सीस काट कर भेट कर दिया था तो वो कौन थी रानी हाडी थी हाडी रानी इसका करेटान शरोगा राजपुतों के किस वन्स ने जेपूर के उपर सासन किया था तो रास्पुतों का वो कौन सा वंस था जिसने जेपूर पर सासन किया था कच्छो आवंस ने सासन किया था तामरे नगरी सब्वेता कहलाती थी तो तामरे नगरी आहड की सब्वेता कहलाती थी काली बंगा कहां पर इस्तित है तो काली बंगा हनुमानगड जिले में इस्तित है रास्तान का जो हनुमानगड जिले में इस्तित है और काली चूडियों के लिए फेमस था मोरे सब्वेता के प्रमाण किस स्थान के ओपर मिले हैं तो मोरे सब्वेता के जो प्रमाण है वो विराठ नगर से मिले हैं और विराठ नगर कहां पर आपका जेयपूर में इस्तित है प्राग सिंदु सब्वेता और सिंदु सब्वेता के जो अवसेस हैं वो कहां से प्राप्त हुए हैं तो ये काली बंगा से ही प्राप्त हुए हैं हनुमानगड से प्राचीन हडपा स्तरों में, एकी खेत में, साथ-साथ, दो पसले उगाने के साथ से प्राप्त हुए हैं, कहां से प्राप्त हुए हैं, यह भी काली बंगा से ही प्राप्त हुए हैं इसके लावा राजस्तान में बोध संसकर्थी के अवसेश कहां पर मिलते हैं तो राजस्तान में बोध संसकर्थी के अवसेश विराट नगर जयपूर में ही मिलते हैं राजस्तान में बोध ध्रम के मठ कहां पर मिलते हैं एनल्स एंड एन्टिक्विटीज ओफ राज़तान नाम से जो पुष्तक थी ये किसके द्वारा लिखी गई थी कंडल जेमस्टोड के द्वारा लिखी गई थी वो दो राजपूत कौन थे जैमल और पत्ता थे हल्दी गाठी का जो युद्वा था उसमें एकमात्र मुस्लिम सरदार जो महाना परताब के साथ में था वो कौन था हाकीम गां सूरी था ये एकमात्र मुस्लिम सरदार था हल्दी गाठी के उद में जो महाना परताप के साथ में था मेवाड परजामंडल की स्तापना किसी ने की थी तो मानिके लाल उर्मा के द्वारा मेवाड परजामंडल की स्तापना की गई थी राजपुताने के किस राजगराणी ने परजामंडल को सरक्सन दे रखा था तो जालावाड ने सरक्सन दे रखा था राजस्तान के कौन शेक्षित्र ने कर्सक आंदुलन प्रारम करने की पहल की थी तो मेवाड के दुवारा ही राजस्तान में किसान आंदुलन को प्रारम करने की पहल की गई थी बिजोलिया जो किसान अंदुलन थे उसके प्रेरंड़ता कौन थे तो सादू सीता रामदास बिजोलिया किसान अंदुलन के प्रेरंड़ता थे ये क्यूसन काफी ज़्यदा इंपोर्टेंट है एक्जाम में काफी बारी क्यूसन पूछा दाता है तो ये 30 कुशन के बारे में अब बात किये, अब बात करते हैं राजस्तान के परतीक चीन के बारे में, राजस्तान के परतीक चीन कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले राजस्तान का राज्य अवरक्स, राजस्तान का राज्य अवरक्स कौन साहे, खेजडी है, अब खेजडी के बारे में जो भी important facts बनते हैं उसके बारे में देखे अपने बात करते हैं step by step को मिलता है शेकावाटिक शेतर में शिक्कर चूरू और जुनजनु के जिले आपके सामिल होते हैं यहां पर खेज़री के वरक्स देखने को मिलते हैं जिसको स्थानिय वासा में जांटी के नाम से भी पन जानते हैं नागोर जिले में ये खेज़री के वरक्स हैं ये हुआ होता है यान की उनका मंदिर बना हुआता है उनकी थान बनी हुईतिय उनकी पीट बनी हुईतिय उनकी गद्धी बनी हुईतिय अपने इसको किसी भी नाम से जान सकते हैं खेजरी को पंजाबी और हर्याणवी में जांटी के नाम से जाना जाता है जिसा कि मैंने अभी आपको बताया था, तमील बासा में, पेई में, कन्नड बासा में, बन्ना बन्नी, और सिंधी बासा में, दोगडा और विस्तनोई समाज के जो लोग हैं, वो इस खेजड़ी को समी के नाम से उकारते हैं, अलग-अलग धरम को मानने वाले, अलग-अलग संपरदाय और क्षेत् के आदार पर इस खेजड़ी का जो नाम है, वो परिवर्टित होता रहता है, अस्थानी बासा में, इसको सिमलो के नाम से भी जाना जाता है, खेजड़ी की जो हरी फली होती है, उसको किस नाम से जानते हैं, सांगरी के नाम से जानते हैं, खेजड़ी की जो सुकी फली होती इसको किस नाम से जानते हैं خुख़ा बोलते हैं और खेजरी की जो पतियां होती है उनका जो चारा बना होता है उसको लूंग बोलते हैं या इसको लूम भी बोला जाता है रास्तानक्षात्रי विशेष में जो बकृर्तरी पालन होता है वहां पर इस लूंग का का आप समय का जाता है खेजडी का जो वरक्स होता है उसको सेलेस्ट्रोना नाम का एक कीडा लगता है खेजडी के वरक्स में और गलाइक्रोट्रमा नाम का एक कवक होता है ये दो कीडे खेजडी के वरक्स को नुक्सान पहुंचाते हैं विग्यानिकों ने खेजडी के वरक्स की जो कुल आयू है वो पांच हजार वर्स मानी है रास्तान में खेजडी के एक हजार वर्स पुराने दो वरक्ष मिले हैं अजमेर में जो मांगलियवास गाव है वहां से ये वरक्ष मिले हैं पांडों ने अग्यातवास के समय अपने जो अस्तर सस्तर थे वो खेजडी के वरक्ष के को जोदपूर का जो खेजडली गाव है वहाँ पर 363 लोगों को एक साथ दिया गया था इस बलिदान के समय जोदपूर का सास कौन था अभेशिंग था अभेशिंग के आदेश के ओपर गिर्दास के द्वारा 363 लोगों की हत्या कर दी गई थी अमरता देवी रामोजी विस् इस नवी समपरदाय के द्वारा दिया गया ये बलिदान साका या फिर इसको खडाना के नाम से जानते हैं 12 सितंबर को परतेक वर्स खेजडली दिवस भी मनाय जाता है कब मनाय जाता है 12 सितंबर को मनाय जाता है परतम बाद जो खेजडली दिवस था वो 12 सितंबर 1908 को मना गया था और वन्य जीव शरक्षं के लिए दिया जाने वाला जो सरुस्षड पुरुसकार हैências अमरता देवी के नाम पर ही आम्रता देवी वन्य जीव पुरुसकार दिया जाता है वन्य जीव सरक्षं के लिए और इस पुरुसकार की जो शुरुवात है वो गुनी सो चोराण में हुई थी और इस पुरुसकार के तहट अगर ये पुरुसकार एक सनस्ता विशेश को दिया जाता है तो पचास हजार रुपे दिया जाते हैं अगर ये जो पुरुसकार है वो एक व्यक्ति विशेश को दिया जाता है तो इसमे में 25.000 उपई की रासी पर्दान की जाती है, पहली बार जो अमरता देवी पुरुसकार है, अमरता देवी वन्यजू पूरुसकार वो पाली के गंगाराम विस्नोई को पर्दान किया गये था, इसके लावा और बुद्धी मानों का जो उदे है वो 30 से 40 हजार वर्स पूरवे हुआ था तो ये खेजरी के बारे में जितने भी important facts बनते हैं वो सारे अपन कवर कर चुके हैं अब बात करते हैं राज्य पूस्प तो राज्य पूस्प है वो कौन सा है रोहिडा का फूल है रोहिडा का जो फूल है उसको राज्य वरक्स कब गोशित किया गया था तो 1923 में रोहिडा के फूल को राज्य वरक्स गोशित किया गया था इसे मरुसोबा के नाम से भी जानते हैं रेगिस्तान का सागवान भी इस रोईडा के फूल को का जाता है और इनका जो विग्यानिक नाम है रोईडा के फूल का वो है टिको मेला अंडूलेटा रोईडा सरवादिक राजस्तान में पश्चिमी क्षेतर में आपको देखने को मिलता है रोईडे के जो पुस्प हैं वो मार्च अप्रेल के मैने में खिलते हैं और इन पुस्पों का जो रंग होता है वो गहरा केसरिया हरीमिची के समाल होता है जोदपूर में रोहिडे को मारवाड टी के नाम से जाना जाता है ये काफी बार एक्जाम में पूस जाता है जोदपूर क्षेतर में रोहिडे को किस नाम से जानते हैं मारवाड टी के नाम से जाना जाता है अब बात करते हैं राजे पसू तो रास्तान राज्य का राज्य पसू कौन सा है चिंकारा है और वर्तमान में उंट को भी राज्य पसू गोशित कर दिया गया था है तो इसमें चिंकारा और उंट दोनों आएंगे चिंकारा जो है इसको 1981 में राज्य पसू गोशित किया गया था ये एंटिलो परजाती का एक मुख्य जीव है इसका विगैनिक नाम है गजेला गजेला चिंकारा का विगैनिक नाम क्या है गजेला गजेला चिंकारे को छोटा हिरन के उपनाम से भी जाना जाता है और चिंकारे के लिए नाहर गड़ अभ्यरने जो जेपूर में है वो काफी ज्यदा फेहमस है वहाँ पर आपको चिंकारा देखने को मिलता है राजस्तान का जो राज्य फूस्प है वो चिंकारा सारवादी के मरू भाग में पाया जाता है चिंकारा नाम से राज़ातान में एक तत्त वादेइंतर भी है, उसको भी चिंकारा के नाम से पकार जाता है अब बात करते हैं ऊट की 2014 में ऊट को गोशित किया गया था ऊट domestic animal के रूप में सरक्षित शिरनी में और चिंकारा जो है वो non-domestic animal शिरनी के रूप में राजतान के राज्य पशू की सिरनी में इनको रखा गया है तो चिंकरा और उंट दोनों की बारे में अपन बात कर चुके हैं अब बात करते हैं राज्य पक्स की बारे में राजस्तान राज्य का जो राज्य पक्सी है वो कौन सा है गोडावन है 1981 में राज्य पक्सी की तोर पर गोडावन को गोशित क्या गया था इसे Great Indian Bustard के नाम से भी जाना जाता है ये एक सरमिला पक्सी है और इसे पाल मोरोडी या फिर सोन चिडिया के नाम से भी जाना जाता है गोडावन का जो विगेनिक नाम है वो क्रोरियोटिन्स, नाइग्रेसेप्स है गोडावन को सारंग, कुकना, तुकदर, बड़ा तिलोर के नाम से भी जाना जाता है गोडावन को हाडोतिक शित्र यानि सोर्सेन में माल मोरडी के नाम से भी जाना जाता है गोडावन पक्सी राजस्तान के तीन जिलों में सबसे ज़्यादा देखा जाता है जिसमें एक है मरूद्यान, जेसल मेर, बार्ड मेर की बॉर्डर के ओपर ये मरूद्यान, रास्ट्री मरूद्यान बनावा है, वहाँ पर आप गोडावन देखने को मिलता है, सोर सेन 12 और सोकली अजमेर, गोडावन के परजनन के लिए जोदपुर का जो जनतवाले है, वो फ फली और तारा मिरा, ये गोडावन को काफी ज़्यदा अच्छे लगते हैं, गोडावन को राजस्तान के लवा गुजरात में भी सबसे ज़्यदा देखा जाता है, अब बात करते हैं रास्तान के राज्य गीत की, तो केसरिया बालम आओनी पदारो मारे देश, ये राज्य रास्तान राज्य का राज्य गीत है, इस गीत को सरफ फटम उद्यपूर के मांगी बाई के द्वारा गया गया था, और इस गीत को अंतरास्टे स्तर के उपर बिकानिर की अल्ला जिल्ला बाई के द्वारा गया गया था, अल्ला जिल्ला बाई को राज्यस्तान की, राज्य की मरू को किला के नाम से भी जाना जाता है और इस गीत को मांड गाय की में गाय जाता है अब रास्तान का राज्य नर्ते कौन सा है तो रास्तान राज्य का राज्य नर्ते कौन सा है गुमर है गुमर के वल महिलाओं के दोरा किया जाने वाला एक नर्ते है इसे राज्य नर्त कुन सा है तो कथक है राज़तान राज़े का राज़े नर्टे अगर आपसे पूछा जाए तो वो तो गूमर है और राज़तान राज़े का सास्त्री नर्टे पूछा जाए तो वो कुन सा होगा कथक होगा कथक उत्तरी भारत का एक परमुख नर्टे है इसका मुख्य गरान भारत में लखनव है और राजस्तान में जियपूर इसका प्रमुख गराना है कत्तक के जो जनमदाता है वो भानुजी माराज को माना जाता है और राजस्तान का राज्ये खेल कौन सा है तो बास्केट बोल राज्ये खेल है सर 1948 में दिया गया था तो यह राजस्तान के परतिक चिन के बारे में जितने भी facts बनते हैं वो सारे अपन cover कर चुके हैं नेक्स्ट वीडियो में अपन परतिक चिन से related question answer के बारे में बात करेंगे और next topic को अपन शुरू करेंगे उमीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ ने कुछ नया ही जानने को मिला होगा and this is the complete analysis of the video thanks for listening, God bless you all